रूस में Moscow के बाहर 3 लोगों के साथ एक प्रोटोटाइप सैन्य परिवहन विमान का परीक्षण किया जा रहा था। विमान में 2 परीक्षण पायलट और एक flight engineer सवार थे। उड़ान भरने के बाद विमान के एक पंख में आग लग गई। उड़ान ने एक तेज मोड़ लिया और Moscow के करीब जमीन पर गिर गया। इसके बाद उड़ान आग की लपटों में घिर गया। वीडियो social media पर वायरल हो गया। देखिए। सितंबर में Army-2021 वार्षिक मंच पर विमान का अनावरण किया जाना था। यदि सभी परीक्षण सफलतापूर्वक होते तो इसे मंच पर प्रदर्शित किया जाता। दुर्भाग्य से उड़ान दुर्घटनाग्रस्त हो गई। बहुत समय पहले सोवियत संघ की शक्ति रूस, यूरोप और एशिया के कई हिस्सों में फैली हुई थी। अंततः वह समाप्त हो गया और रूस पर उनकी सरकार का शासन शुरू हुआ। तब से रूस ने कभी भी सैन्य उपकरणों का निर्माण नहीं किया और इसे हमेशा आयात करता आया है। पहली बार विमान को शुरू से रूस में निर्मित किया गया था। दुख की बात है कि उड़ान दुर्घटनाग्रस्त हो गई। यह पहली घटना नहीं है। Turkey में एक अग्निशमन कार्य के दौरान एक रूसी पानी गिराने वाला विमान के दुर्घटनाग्रस्त होने पर उसमें सवार 8 लोगों की मौत हो गई।